नमस्कार, गुड मॉर्निंग, न्यूज नेशन देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं मोनू चहल, मेरे साथ अखिल गुप्ता जी मौजूद हैं। लेकिन कल दूसरा match India versus West Indies, team India की शर्मनाक हार, अगर मैं ये कहूं तो गलत नहीं होगा क्योंकि 81 रन बना सकी मैच में और वेस्ट इंडीज ने 182 रन बड़े आसानी के साथ बनाए और 6 विकेट से बड़ी जीत हासिल की और टीम इंडिया को एक आईना दिखा दिया है कि आपकी वर्ल्ड कप की तैयारी जो है पूरी नहीं है फिलहाल। अखिल, इस हार पर क्या कहेंगे आप?
मनु, सबसे पहले तो ये शर्मनाक हार नहीं है, ये करारी हार है, मुंह छिपाने वाली हार है, आईना दिखाने वाली हार है, चुल्लू पर पानी में डूब बढ़ने वाली हार है, क्योंकि ये बहुत
हम्म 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 बिल्कुल। हम्म
ही खराब परफॉर्मेंस भारत का देखने को मिला।
हम्म
बल्लेबाजी की बात कर लीजिए, गेंदबाजी की बात कर लीजिए, लचर फील्डिंग, और मतलब क्या सोच थी आपकी, आप एक्सपेरिमेंट क्यों कर रहे हैं?
हम्म हम्म हम्म
आपके वर्ल्ड कप में गिने चुने दिन बचे हुए हैं और आपके मतलब एक्सपेरिमेंट
हम्म हम्म
चाहिए। तैयारियां कैसी हैं, आप पुख्ता करते हैं, वेकेशन मोड में पहुंच चुकी है,
बिल्कुल। और ये देखिए, हम आप ने जरूर ऊपर से आकर रन बनाए थे, ओपन किया था कल फिर, और लेफ्ट हैंडर ने जिस तरीके का स्टार्ट दिया था, 55 रन बनाए थे, 55 गेंदों का सामना किया। हालांकि ये भी एक, लेकिन 50 इन्होंने बनाए, बैक 50 बनाए, दूसरे में बनाए, और साथ मिला इनको शुभमन गिल का। शुभमन गिल ने देखिए 34 बनाए 49 बॉल में, और जो पहले विकेट की पार्टनरशिप थी वो आपकी 90 रन की हो गई थी। अखिल जी, 90 रन आपकी पहली पार्टनरशिप ने बना दिए थे, पहली जोड़ी ने बना दिए थे। उसके बाद आपने 90 रनों के अंदर तकरीबन 10 विकेट खो दिए।
पूरी टीम ऑल आउट हो गई, आया राम गया राम वाली बात हो गई थी।
क्या 91 रन पर ऑल आउट हो जाती है टीम?
<laughs> हो जाती है जो टीम 36 पर ऑल आउट हो सकती है टेस्ट मैच में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ, ये तो वनडे था यहाँ पे, आपने फिर भी कहेंगे कि 181 रन बना दिए आपने, बहुत रन बना लिए यार।
हम्म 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 हाँ
इस बैटिंग ऑर्डर के साथ अपने इतने रन बनाना अपने आप में एक बड़ी बात है, क्योंकि आपके पास विराट नहीं थे, रोहित नहीं थे, और क्या बैटिंग ऑर्डर है यार। आप देखिए नंबर,
बिल्कुल। और नंबर 4, क्या ये डिजर्व करते थे आप?
हाँ यही मैं डिस्कशन,
क्या ये क्या सोच थी टीम मैनेजमेंट की?
बिल्कुल अक्षर पटेल की लॉटरी लगी, क्योंकि पहले उनको प्लेइंग 11 में खेलने का मौका मिला, फिर दूसरी लॉटरी लगी जब उनको कप्तान साहब और टीम मैनेजमेंट ने कहा आप नंबर 4 पर बैटिंग कीजिए।
हम्म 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 हम्म
आप सूर्य कुमार यादव को बैक कर रहे हैं, उनको बैक करने का मतलब क्या है?
हम्म हम्म
अगर आप बैक कर रहे हैं तो उनको टॉप ऑर्डर में प्रमोट करो। पहले वनडे में हमने देखा कि वो नंबर 3 पर बैटिंग करने आए थे, इस मुकाबले में वो नंबर 6 पर बैटिंग करने आए हैं।
हम्म हम्म
मोनू, आपने नंबर 4 पर अक्षर पटेल को भेजने का क्या तुक बनता है?
हम्म हम्म बिल्कुल।
आप पता है कि वर्ल्ड कप में अगर अक्षर पटेल जा भी रहे हैं तो बहुत हद तक संभव है कि वो 15 में रहेंगे, प्लेइंग 11 में शायद ना खेलें, क्योंकि अगर रविंद्र जडेजा हैं, कुलदीप यादव हैं, चहल हैं, तो उनका प्लेइंग 11 में खेलना बहुत, आप चाहेंगे कि सूर्य कुमार यादव को जितना हो सके उतना बल्लेबाजी का मौका मिले, लेकिन
और आपने बिल्कुल ठीक कहा, हो सकता है टीम मैनेजमेंट की ये सोच हो कि लेफ्ट चाहिए उनको नंबर 4 पर, क्योंकि आपके पास लेफ्ट हैंडर ईशान किशन आउट हो गए थे, बट उसके मुताबिक अगर आप देखें तो रविंद्र जडेजा आपके पास एक्सपीरियंस खिलाड़ी थे, उनको भी प्रमोट कर सकते देख रहे हैं, प्लीज आप भी हमें कमेंट्स करके बताइए कि कहाँ चूक रह गई टीम इंडिया से, तो आपको क्या लगता है? देखिए संजू सैमसन जिसके ऊपर कई सवाल उठे रहे, ये देखिए संजू सैमसन आपकी स्क्रीन पर सिर्फ 9 रन।
मोनू चूक कहीं नहीं, चूक तो हर जगह चूक ही चूक है।
अखिल जी बार बार आप हम कह रहे थे कि यार इनको मौका दो, 66 का एवरेज है और बहुत या आती मतलब तबाही मचा देंगे, इनके पास सब कुछ है, टेम्परामेंट है, फुटवर्क है, बट वो तो कल जो गुगली के लिए खेलने गए और आउटसाइड चले गए और आउट हो गए।
मौका दो, खिलाओ, वो पता चल गया कि संजू सैमसन के पास क्या है। हम इसीलिए उनको हर बार नहीं कहा जाता कि वो इंडिया के लिए करते हैं खेलना, लेकिन कितने चांस दोगे यार।
हम्म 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 हम्म
आप कहते हैं कि 2015 में उन्होंने अपना इंटरनेशनल डेब्यू किया था, उसके बाद अगर हम तस्वीर उठा के देखें तो सिर्फ गिने चुने मैचेस भारत के लिए खेले, लेकिन जितना मौका संजू सैमसन को मिलता है, जब भी मिलता है, ये खिलाड़ी हमेशा आपको डिसअपॉइंट करता है।
हम्म हम्म हम्म
इसीलिए कहा जाता है संजू सैमसन को लेके कि आईपीएल में इनको जितना मर्जी खिलाओ, घरेलू क्रिकेट में जितना मर्जी खिलाओ, केरल के लिए जितना मर्जी खिलाओ, लेकिन इंडिया के लिए जब बारी आएगी संजू सैमसन प्लेइंग 11 में खेलेंगे, गारंटेड बात है वो फ्लॉप होंगे।
हम्म हम्म बिल्कुल। और ये देखिए कप्तान हार्दिक पांड्या कल देखिए रोहित शर्मा और विराट कोहली नहीं थे इस मैच में क्योंकि दोनों को रेस्ट करवाया गया था। अब इसके पीछे क्या लॉजिक था वो हमें तो समझ नहीं आया, हो सकता है अखिल जी आपको भी समझ नहीं आया होगा और किसी को भी समझ नहीं आया होगा। यार आप देखिए, आप मैचेस खेलने जाते हैं वेस्ट में, या तो आप वनडे सीरीज खेलने से पहले ही इन टीमों को बोल देते कि भाई हम इन प्लेयर्स को रेस्ट करवा रहे हैं। जब आप ले आपने क्या किया, विराट कोहली को बैटिंग ही नहीं आई विराट कोहली की, <laughs> रोहित शर्मा नंबर 7 पर खेले, इस मैच में आपने दोनों को रेस्ट करवा दिया। अगर यही कुछ करना था तो आप लेकर क्यों गए थे? आप हो सकता है एक्सपेरिमेंट ही करने थे तो आप एक्सपेरिमेंट पहले मैच से ही करते, आप रोहित विराट को निकालकर आप यंगस्टर को मौका देते, लेकिन जब यंगस्टर को ही मौका दिया तो ये टीम तो सिर्फ 91 रन पर ऑल आउट हो गई। यार I am surprise कि ये टीम कैसे 90 रन पर कोई आपका विकेट आउट नहीं है और 100 किस पर 181 पर आपकी टीम ऑल आउट हो जाती है।
आप 181 सिर्फ आप सरप्राइज नहीं हो मोनू, पूरा भारत सरप्राइज है।
अब
पूरे जो भारतीय क्रिकेट फैंस है जो उम्मीद लगाए बैठे हैं कि 2011 को भारतीय टीम दोहराएगी, 2011 के बाद तीसरी बार वनडे वर्ल्ड कप जीतेंगे, कपिल देव और महेंद्र सिंह धोनी के बाद रोहित शर्मा का नाम इस लिस्ट में शुमार होगा।
बिल्कुल। हम्म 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 हम्म
उम्मीदें छोड़ दीजिए, बिल्कुल उम्मीदें मत रखिए, क्योंकि ये टीम मुझे नहीं लगता कि वर्ल्ड कप जीतने वाली है। इस टीम की प्रेजेंट सिचुएशन को देख के ना मुझे 2007 वाली टीम याद आती है मोनू, और 2007 की वो टीम नहीं जिसने वर्ल्ड कप जीता था, 2007 की वो टीम जो वेस्ट इंडीज में राहुल द्रविड़ के नेतृत्व में पहले ही दौर में बाहर हो गई थी।
हम्म।
इतनी शर्मनाक हार टीम को मिली थी।
लेकिन वही राहुल द्रविड़ देखिए 2007 में जब उनको पता था, क्या वो सीख नहीं ली है? आज भी राहुल द्रविड़ कोच हैं इस टीम के, अजीत अगरकर वहां पर हैं, रोहित शर्मा वहां पर हैं, विराट कोहली, बड़े बड़े दिग्गज हैं, लेकिन इनकी सोच क्या है वो सबसे परे है। I don't know कि ये क्या चाहते हैं।
मोनू अगर सीख ली होती ना तो आप एशिया कप ना हारते, नॉकआउट में भी आप नहीं पहुंचे थे, आप T20 world cup का सेमीफाइनल ना हारते, और इतने शर्मनाक तरीके से तो बिल्कुल ना हारते।
हम्म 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 हम्म
इंग्लैंड ने आपको कहीं टिकने ही नहीं, 10 विकेट से इंग्लैंड ने आपको हराया था। आप WTC का फाइनल ना हारते, आप इंग्लैंड में जाके एजबेस्टन टेस्ट मैच ना हारते।
हम्म हम्म हम्म।
अगर सीख ली होती द्रविड़ ने तो आज टीम इंडिया की हालत ये ना होती।
और बिल्कुल, और जो देखिए हारने को कोई भी हार सकता, कोई बड़ी बात नहीं यार। देखिए क्रिकेट है, क्रिकेट में हार जीत होती है, बट पॉइंट ये है कि आपने जिस तरीके के एक्सपेरिमेंट किए हैं, आप वर्ल्ड कप कितने दिन रह गए यार, कितने मैचेस आपने सिर्फ 10 मैच खेलने हैं इसके बाद, तो आप 10 मैच खेलने हैं।
10 मैच भी नहीं खेलने हैं।
जो बाकी टीमों को अगर आप देखोगे वर्ल्ड कप में सबका टॉप ऑर्डर भी सेट है, उनकी पूरी टीम सेट है कि हम प्लेइंग 11 ये खेलेंगे। आपकी प्लेइंग 11 क्या सेट है? आपका नंबर 4 सेट है, आपका ओपन पेयर सेट है, आपका बैकअप ओपनर है, आप क्या चाहते हो? मतलब आपके मिडिल ऑर्डर में क्या केएल राहुल, श्रेयस अय्यर आ जाएंगे, क्या उनको आते मैच खिला दोगे आप विदाउट?
नहीं, एक चीज सेट है, आराम। कल मैच के बाद भी आपने देखा रोहित शर्मा आराम से ग्राउंड पे, जो चहल वाला एक पोज होता है ना वर्ल्ड कप में वायरल हुआ था, वो ऐसे लेटे हुए हैं, वैसे ही रोहित शर्मा का भी एक पोस्ट है जो बड़ा वायरल हो रहा है, मुस्कुरा रहे हैं हार के बाद भी।
हम्म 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 हम्म
तो ये चीज सेट है मोनू।
बिल्कुल। और देखिए जीत और हार, देखिए हार जरूर हुई है।
<laughs>
ये जो भी टूर हुआ है इंडिया वेस्ट इंडीज का, 2 मैच हो चुके हैं, तीसरा मैच अब त्रिनिदाद में खेला जाएगा, ब्रायन लारा स्टेडियम है वो 1 अगस्त को, हम आपको बता दें। लेकिन इस दौरे से मुझे ऐसा लगता है कंफ्यूजन ज्यादा है, शॉर्ट आउट बहुत कम हुआ, चीजें सॉल्यूशन कम मिले आपको, लेकिन कंफ्यूजन ही कंफ्यूजन है कि आपने यार ईशान किशन को ओपन करा दिया, जब वर्ल्ड कप आएगा ईशान किशन देखिए 250 लगा चुके हैं वर्ल्ड कप में। अखिल जी पता क्या होगा, आप ईशान किशन को क्या पता नंबर 5 पे खिलाएं, क्या उनकी ये पोजिशन है?
वो 3 इडियट्स का गाना है ना, कंफ्यूजन ही कंफ्यूजन है, सॉल्यूशन कुछ मिला नहीं।
कंफ्यूजन, सॉल्यूशन मिला नहीं है।
तो पहला मैच भी आपने एक्सपेरिमेंट कर लिया, सॉल्यूशन कुछ मिला नहीं आपको।
हम्म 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 हम्म
115 रन के टारगेट में आपके मतलब जान निकल गई। 23वें ओवर में आप 5 विकेट खोकर एक आसानी वाला मैच आप रो रो कर जीत रहे हो, और दूसरे मैच में तो वेस्ट इंडीज ने कहीं टिकने ही नहीं दिया।
हम्म हम्म
और आप किससे आ रहे हो यार? आप उस टीम से आ रहे हो जो डिस्क्वालीफाई हो चुकी है, जो वर्ल्ड कप खेल ही नहीं रही है।
बिल्कुल, वर्ल्ड कप में क्वालिफाई नहीं किया उस टीम से आप हारे हो, और हारे भी किस तरीके से हो, 6 विकेट से यार। मतलब कि जो शे होप है, उनके जो कैप्टन है, उन्होंने आउटस्टैंडिंग पारी खेली, कैप्टन नॉक खेली उन्होंने 50 बनाई और आपको दिखाया है कि देखिए ऐसा नहीं है कि हमारे पास बैटिंग नहीं है। और कल भी हमने बात की थी कि वेस्ट इंडीज के पास अच्छी खासी बैटिंग है, ब्रैंडन किंग और काइल मेयर्स जिस तरीके का उन्होंने स्टार्ट दिया था, एक फ्लाइंग स्टार्ट दिया दोनों ने, 36 बनाए थे काइल मेयर्स ने, वो जो जिस तरीके से शॉर्ट ऑफ लेंथ गेंद पर पुल मार रहे थे ना काइल मेयर्स, पटकी हुई गेंदों पर, तो आपके पास देखिए कोई प्लान मुझे नजर नहीं आया कल मैच में।
जी।
हार्दिक पांड्या की क्या कैप्टनसी थी यार, I don't know यार।
और मनु एक ये भी तो देखिए ना, आप एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं, आप बोल रहे हैं कि हमको युवाओं को मौका देना है।
हम्म हम्म हम्म
उमरान मलिक को अपने पहले मैच में 3 ओवर कराए, 27 रन खर्च किए।
हम्म हम्म
दूसरे मैच में आपने 3 ओवर कराए, 27 रन खर्च किए।
हम्म हम्म हम्म
ये किस तरह का मौका दे रहे हो यार? आप प्लेयर को सिर्फ 3 ओवर करा के बाहर बैठा देते हो। मुकेश कुमार 3 ओवर डाले, उसके बाद नजर ही नहीं आए कहीं फ्रेम में।
हम्म हम्म हम्म
शार्दुल ठाकुर थे, 8 ओवर डाले, 3 विकेट लिए। वो बहुत हद तक शार्दुल ठाकुर की अच्छी गेंदबाजी थी, लेकिन आप कहते हो कि आपको स्पिनर्स को ट्राई करना है।
हम्म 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 हम्म
रविंद्र जडेजा 6 ओवर डालते हैं, सबसे एंड में बॉलिंग करने आते हैं। अक्षर पटेल से आपने सिर्फ 2 ही ओवर कराए, क्या उनको सिर्फ बतौर बल्लेबाज खिला रहे थे नंबर 4 के लिए?
हम्म बिल्कुल, देखिए एक सवाल तो है यार, कई सारे सवाल हैं कि आप देखिए यूजी चाहल का बाहर बैठना वो क्या वाजिब है? आपको लगता है यूजी चाहल को मौका देना चाहिए था, अक्षर पटेल से प्रायोरिटी?
5 मैच हो चुके हैं जब युजवेंद्र चहल लगातार बेंच पर बैठे हुए हैं, और इस खिलाड़ी का जब भी नाम आता है तो बस नाइंसाफी ऐसा लगता है कि इस खिलाड़ी के साथ लगातार हो रही है।
हम्म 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 हम्म
2021 का वर्ल्ड कप, 2022 का वर्ल्ड कप, एशिया कप और अब West Indies tour Australia series थी उसमें भी नहीं खेले थे।
हम्म
और वर्ल्ड कप में भी जिस तरह का परफॉर्मेंस कुलदीप यादव ने क्योंकि परफॉर्मेंस करके दिया है, खैर तारीफ बनती है कुलदीप यादव की, कल भी 1 विकेट उन्होंने लिया, पहले मैच में मैन ऑफ the match थे, 4 विकेट लिए थे, तो उनके परफॉर्मेंस ने शायद चहल के लिए एक
हम्म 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 हम्म।
संशय बना के रखा है।
बिल्कुल बिल्कुल, वो डाउट से देखिए इस टूर पर हमें कुछ, मुझे तो एज कुछ हाईलाइट कोई मिला नहीं यार, तो आपके इसके ऊपर आप ये विश्वास कर सके कि यार हमारे टीम इंडिया के लिए वर्ल्ड कप के लिए रहेगा। ईशान किशन ने जरूर वो टेम्परामेंट दिखाया, ओपन करते हुए उन्होंने रन बनाए, उन्होंने 250 लगाई बैक टू बैक। लेकिन क्या अब सवाल बड़ा ये है कि क्या तीसरे मैच में अखिल जी आपको वही नियमित ओपनिंग करते हुए नजर आएंगे रोहित और शुभमन गिल, या फिर आपको लगता नहीं जी फिर से ईशान किशन ही ओपन करते नजर आएंगे?
अब मान सम्मान की बात है मनु, अभी वर्ल्ड कप भूल जाओ, पहले वेस्ट इंडीज जीत लो आप, क्योंकि आपने टेस्ट सीरीज जीती, चलिए अच्छी बात है, लेकिन वर्ल्ड कप से पहले अभी दाव पर वेस्ट इंडीज टूर है। आप सालों से वेस्ट इंडीज के खिलाफ वनडे सीरीज नहीं आ रहे हैं और पिछले 9 मैचों के बाद ये पहला मौका है जब वेस्ट इंडीज ने भारत को वनडे क्रिकेट में हराया है।
हराया है।
आपने चाहे घर में खेले हो, चाहे न्यूट्रल वेन्यू पे खेले हो, या फिर वेस्ट इंडीज में ही खेले हो, आपने लगातार उस टीम के खिलाफ 9 मैच जीते थे। जो जीत का सिलसिला है वो कल टूट चुका है। अभी आपको सीरीज जीतनी है तो रोहित और विराट को वापस आना पड़ेगा
आना पड़ेगा। देखिए 2006 में वेस्ट इंडीज ने पहली जब हराया था इंडियन टीम को आखिरी बार, उसके बाद से हम सीरीज हारे नहीं हैं और लगातार 12 सीरीज जीत चुके हैं।
आखिरी बार। और मोनू, उस सीरीज में भी राहुल द्रविड़ ही टीम के कप्तान थे।
अब 13वीं सीरीज के ऊपर ना कप्तान थे, और अब 13वीं सीरीज के ऊपर क्वेश्चन मार्क लग गया है कि आप मुश्किल में फंस गए हैं।
<laughs>
मुश्किल में इसलिए क्योंकि आप सिर्फ 181 रन बनाकर ऑल आउट हो जाते हैं।
और Monu, Hardik Pandya post match ceremony में कह रहे हैं कि फैंस के लिए तो बल्कि रोमांचक हुआ है, क्योंकि फैंस को मजा आने वाला है तीसरे मैच में।
और
यार मजा किस बात का मजा आएगा?
क्या आप ये मतलब सीरीज को लेवल करने के लिए गए थे आप क्या जीतने के लिए नहीं गए थे या सिर्फ या एक्साइटिंग करने के लिए गए थे आप?
आप नहीं, मुझे लगा वो सीरीज को लेवल ही, वो फैंस के बारे में सोचते हैं कि फैंस को कहाँ मजा आना चाहिए, फैंस को कहाँ रोमांच हो।
यार
पहला मैच जीते, दूसरा मैच मुझे लग रहा है फिर जानबूझ के आ रहे हो क्या यार? अगर लेवल ही करनी थी सीरीज, फैंस के बारे में इतना सोचना था तो वर्ल्ड कप की तैयारियां करो, वर्ल्ड कप के लिए अपना बैटिंग ऑर्डर सेट करो, बॉलर्स को लेकर आओ जो आपको मैच जिताएंगे। उमरान मलिक को टेस्ट करना है तो लंबे स्पेल कराओ ना, 3-3 ओवर में क्या किसी खिलाड़ी को आप जज कर सकते हैं?
बिल्कुल। और देखिए एक सूर्य कुमार यादव आपकी स्क्रीन पर है, ये मुझे समझ नहीं आया कि सूर्य कुमार यादव पिछले मैच में आपने नंबर 3 खिलाया और इस बार सबसे नीचे खिलाया, मतलब क्या क्या चाहते हो आप? मतलब या तो आप एक कम से कम एक बैटिंग ऑर्डर सेटअप तो रखिए कि हम नंबर 3 सूर्य पे ही विश्वास, जैसे आपने ईशान किशन को बोला कि भाई ओपन ही करेगा, तो आप सूर्य कुमार यादव को नंबर 3 का स्लॉट दीजिए। आज आपने फिर से चेंजेस कर दिया, संजू सैमसन को ले आए वहां पर।
नहीं, वो सूर्य कुमार को शक्तिमान बनाना चाहते हैं कि वो पारी भी बनाएंगे और वो फिनिशर का रोल भी अदा करेंगे, जरूरत पड़ी तो वो ऑफ स्पिन भी करेंगे, लेग स्पिन भी करेंगे, फास्ट बॉलिंग भी डालेंगे।
अच्छा, हाँ,
तो ये एक्सपेरिमेंट चल रहा है सूर्य कुमार यादव के साथ, जो समझ से बिल्कुल परे है, बिल्कुल समझ नहीं आती ये चीजें।
और देखिए वेस्ट इंडीज ने जिस तरीके का टारगेट चेज किया 182 का, और 36 ओवर में ही बना दिया उन्होंने। और जो ओपनिंग में उनको जो स्टार्ट मिला था काइल मेयर्स और ब्रैंडन किंग ने मतलब ऐसा स्टार्ट दिया, उसके बाद उस टीम के लिए चीजें आसान हो गई थी। हालांकि टीम इंडिया ने कमबैक जरूर किया, शार्दुल ठाकुर ने जिस तरीके की गेंदबाजी की, उन्होंने 3 विकेट निकाले कल अखिल जी, और शॉर्ट ऑफ लेंथ गेंद पर उन्होंने आउट किया काइल मेयर्स को भी, ब्रैंडन किंग को भी, और एक के बाद एक विकेट जरूर मिलते रहे। और फिर कुलदीप यादव ने जिस तरीके से शिमरन हेटमायर को आउट किया था, वहां से 4 विकेट आपके आउट हो गए थे। 107 पर थोड़ा सा कमबैक हो गया था इंडियन टीम का, लेकिन उसके बाद किसी कार्टी और शे होप सबसे बड़ी टॉप साबित हुई कल वेस्ट इंडीज के लिए।
और 50 बनाए और मैच भी जीता गए।
मनु, एक सवाल ये भी उठता है, अगर रोहित शर्मा, विराट कोहली वापस आते हैं तो ईशान किशन का क्या होगा? क्योंकि पिछले दो मैचों में, पहले मैच में 52, दूसरे मैच में 100 के स्ट्राइक रेट से 55, अच्छा परफॉर्मेंस इस खिलाड़ी ने किया है। टेस्ट मैच की आखिरी पारी में 50 थी, यानी कि पिछली तीनों पारियों में ये खिलाड़ी 50 प्लस का स्कोर बना चुका है। रोहित शर्मा वापस आएंगे तो क्या ओपन करेंगे? विराट कोहली वापस आएंगे नंबर 3 पर, वो खेलेंगे नहीं खेलेंगे? और संजू सैमसन का क्या होगा? कई सारे सवाल हैं, सीरीज भी दांव पर लगी हुई है।
वही हमने कहा था, कंफ्यूजन ही कंफ्यूजन है आपके पास, सॉल्यूशन कहीं दिखाई दे नहीं रहा। लेकिन अगर मेरी मानो तो ये मेरी सोच, I don't know team management की क्या सोच होगी, वो क्या चाहेंगे, बट इस सीरीज के प्रेजेंट सिनेरियो में देखिए ईशान किशन ने जिस तरीके की पारियां खेली हैं ओपनिंग में आकर, तो मुझे लगता है कि रोहित और ईशान को ही ओपन करना चाहिए, because Shubman Gill का देखिए रफ पैचेस चल ही रहा है कंटिन्यू, और कल भी जिस तरीके का शॉट मारकर आउट हुए हैं वो, यार आपकी टीम के सारे बैट्समैन अगर आप देखोगे डिसमिसल अखिल जी, सारे के सारे बैट्समैन आपके वो पेशेंस नहीं दिखा, वो टेम्परामेंट नहीं दिखा, वो T20 के लिहाज से खेले हैं कल सारे मैचेस। आप दोनों मैचेस देखें, आप पहला मैच देख लें, ये मैच देख लें, सूर्य कुमार यादव देखिए T20 के बहुत बड़े स्टार बैट्समैन है, बट वनडे जब आता है तो आपको थोड़ा सा ना इनिंग को पेस करना पड़ता है, वो पेसेंस नजर नहीं आया।
बिल्कुल
आप देखिए शुभमन गिल वो खराब शॉट मारकर आउट हुए स्पिन विद the spin के साथ। सो देखिए कंफ्यूजन तो है यार।
मनु, कल एक T20 world cup का एस्टिमेटेड शेड्यूल आया ना कि शायद रिपोर्ट्स के मुताबिक 4 जून से टूर्नामेंट शुरू होगा, तो Indian cricketers one day world cup को भूलकर सीधा T20 की तैयारियां शुरू कर चुके हैं।
हम्म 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 हम्म।
अक्टूबर नवंबर में जो होगा वो हो जाएगा, सबको पता है कि रैंक टर्नर जैसे विकेटों पे खेलना आसान नहीं होने वाला है। आप वेस्ट इंडीज में स्पिनर्स को नहीं खेल पा रहे तो भारत में क्या खाक स्पिनर्स को खेलोगे? साथ ही मुझे लग रहा है उन्होंने ना इसलिए अगले वर्ल्ड कप की तैयारियां शुरू कर दी हैं।
स्पिनर्स को आपने पहले मैच में आप स्पिन के साथ स्ट्रगल किया और दूसरे मैच में कल आप जितने भी डिसमिसल्स देखो, अक्षर पटेल का आप डिसमिसल्स देख लो, आप ईशान किशन का देख लो, शॉर्ट ऑफ लेंथ गेंद पर संजू सैमसन इवन वो गुगली के लिए खेले थे, लेकिन बैक फुट पे आके खेलना चाहते थे और उसके बाद आउटसाइड एज लगा।
संजू सैमसन कितना टर्न उनको मोती को मिला था जी,
देखिए फ्रंट फुट की गेंद पर आप बैक फुट पे खेलोगे तो कैसे आप <laughs> चीजों को सॉर्ट आउट करोगे। बट इस टीम में आपके जो प्लान था वेस्ट इंडीज का वो था पटकी हुई गेंदों के साथ अटैक करना, और उसमें आपके अक्षर पटेल ने विकेट खोया पहले, और अक्षर पटेल भी कई बार बीट हुए और उनका वो प्लान कारगर साबित हुआ। और उसके बाद आपके जो टीम है, जो बारिश आई थी, बारिश से पहले आपने 113 पर 5 विकेट खो दिए थे, आपकी टीम पूरी तरीके से फंस गई थी।
यहाँ से बारिश बरकरार रहनी चाहिए थी, <laughs> वो ही एक टीम इंडिया को बचा सकती थी।
यार कई बार होता है ना कि भगवान ने सोचा कि हम ही बचा लें इस टीम को, क्योंकि ये तो बैक टू बैक विकेट खो ही रही है, लेकिन उसके बाद भी आप संभले नहीं हो। उसके बाद आपकी पूरी टीम 181 रन पर, वो तो
भगवान ने कहा डूब तो रहे हो, अच्छे तरीके से डूबो यार, ऐसे क्या मैं तुमको कब तक बचाऊंगा? वर्ल्ड कप में थोड़ा बचाने आऊंगा, एशिया कप में थोड़ा बचाने आऊंगा।
बिल्कुल बिल्कुल। और देखिए हार है तो हाहाकार मचा है हर जगह, सवाल उठे भी हैं, वो इसलिए उठे हैं क्योंकि आपने जिस तरीके से जो बैटिंग ऑर्डर में जो चेंजेस किए हैं वो आपके सक्सेसफुल नहीं हुए हैं। तो अब क्या सोच होगी या किसकी सोच है, I don't, मुझे तो आज तक नहीं समझ में अखिल जी कि इंडियन क्रिकेट को चला कौन रहा है। आप देखिए क्यों चाहते हैं आप, या तो आप देखिए मैं बार बार ये पूछ रहा हूँ, जब आपके पास दो ऐसे दिग्गज बैट्समैन हैं, रोहित हैं, विराट हैं, जिनके 23,000 रन हैं दोनों के मिलाकर आप देखो वनडे में, तो आप क्यों उनको बार बार बाहर कर देते हैं, क्यों उनको बैटिंग नहीं करवाते? भाई आपके वर्ल्ड कप के तो ये दो ही खेलेंगे ना, पक्के कंफर्म है ना आपके, बट उसके बाद भी आप क्यों करवाते हो आप
तो इन्हीं से उम्मीद है, इन्हीं इन्हीं से उम्मीद रहती है कि टॉप ऑर्डर को जो बनाएगा, क्योंकि मिडिल ऑर्डर तो आपका 2015 के बाद से, जब से युवराज सिंह गए, सुरेश रैना गए हैं, मिडिल ऑर्डर में कोई ऐसा खिलाड़ी आया ही नहीं जिसने भरोसा जताया हो। हमेशा लगता है कि शिखर धवन है टॉप ऑर्डर में, रोहित शर्मा है, विराट कोहली है। शिखर धवन ऑलरेडी टीम से बाहर चल रहे हैं, तो बचते दो खिलाड़ी हैं, रोहित शर्मा और विराट कोहली। अगर यही नहीं खेलेंगे, यही अपनी फॉर्म पर काम नहीं करेंगे, रन नहीं बनाएंगे, तो आप कैसे उम्मीद कर सकते हैं कि भारत वर्ल्ड कप जीतेगा 2023 का? बहुत मुश्किल सिचुएशन नजर आ रही है। आपको क्या लगता है कि क्या भारत वर्ल्ड कप जीत पाएगा? रॉबिन राउंड फॉर्मेट में टूर्नामेंट खेला जाएगा, जहां पे टीमें 9 मैच, एक टीम इंडिया हर टीम के खिलाफ अलग अलग मैच खेलेगी, 9 मैच खेलेगी, उसके बाद क्वार्टर फाइनल में जाएगी, फिर सेमीफाइनल, फिर फाइनल।
जी।
लेकिन मोनू, अभी से मुझे लग रहा है कि टीम इंडिया का नॉकआउट में प्रवेश करना भी बहुत मुश्किल है।
बहुत मुश्किल इसलिए है क्योंकि देखिए आप जैसे एशिया कप आएगा तो आप देखिए आपको प्लेयर जो आप अच्छा कर रहे हैं शायद आपको ये भी ना मिले, और ऐसा नहीं है कि ये पहली बार है। इससे पहले आपने देखिए 2019 में आपने क्या किया था अखिल जी, नंबर 4 आपने कितने ट्राई किए था, आपने अंबाती रायडू को ट्राई किया था, आपने विजय शंकर पता नहीं कहां से आए, विजय शंकर एकदम से आ गए टीम में, <laughs> दिनेश कार्तिक पता नहीं कहां से आ गए एकदम से टीम में।
विजय शंकर
आप देखिए, और ऐसे 2021 में आपने किया, आपने
बैकअप के लिए भी जब प्लेयर आपके इंजर्ड हुए तो मयंक अग्रवाल वर्ल्ड कप खेलने गए थे शिखर धवन के चोटिल होने के बाद,
बिल्कुल आप, और आपने कई बार ऐसा भी किया है बिल्कुल, और T20 में आपने ऐसा किया कि यूजी चहल का पूरे साल खिलाते रहे और एन मौके पर उसको निकाल दिया। और ऐसे अब जो वर्ल्ड कप आएगा, मुझे नहीं पता ये टीम क्या चाहती है, क्या पता कि जिस कोई आप आईपीएल में अच्छा करके आ जाए या कहीं, मतलब पता नहीं एकदम से आप प्रेजेंट देखते हो, आप मुझे समझ नहीं आता यार टीम ये क्या सोच है इसके पीछे और क्या चाहती है।
वो भी लगातार 2 बार।
देखिए अभी भी आपके पास टाइम है, ऐसा नहीं है कि चीजें आपके हाथ से निकल गई हैं, बट ये हो सकता है आपके लिए वेकअप कॉल हो।
मोनू टाइम नहीं है, टाइम नहीं है।
बट ये देखिए मैच से टू बी ऑनेस्ट आपको हारना नहीं चाहिए था, और वेस्ट इंडीज के साथ तो वो टीम जिसने क्वालिफाई नहीं किया है, वो टीम जो आपकी सिर्फ 123 कितने बनाए, 114 रन बनाकर ऑल आउट हो जाती है, उस टीम के साथ आप 6 विकेट से हारे हो यार, इससे बड़ी हार क्या हो सकती है टीम के लिए।
114। और इस हार के बाद तो यही कहेंगे कि आखिर क्यों वेस्ट इंडीज वर्ल्ड कप नहीं खेल रहा है यार, इससे अच्छा तो उनको ही वर्ल्ड कप खिला दो, कुछ तो भारत में वो एंटरटेन करेंगे फैंस को।
<laughs> बिल्कुल हो सकता है वेस्ट इंडीज ये भी सोचती हो कि क्या वो वर्ल्ड कप में अगर टीम इंडिया जैसी कोई टीम हमें मिल जाती तो हम भी क्या पता क्वालिफाई कर जाते। <laughs> बिल्कुल वो सोचती होगी, उम्मीद करती होगी कि देखिए जो भी हो, लेकिन इस जो आपका गिलास है ना वो इस वक्त खाली ज्यादा है, भरा कम है यार, ये सोचने वाली बात है, क्योंकि पूरा खाली तो खैर क्या, ईशान किशन आपने ठीक रन बना दिए, शार्दुल ठाकुर ने ठीक अच्छी गेंदबाजी कर दी, मुकेश कुमार ने देखिए ठीक ठाक गेंदबाजी की है, बट फिर भी सवालिया निशान उठे हैं आपके बैटिंग लाइनअप पर।
काश। <laughs> पूरा ही खाली है। बिल्कुल।
और अगले मैच में हम सब उम्मीद करते हैं अखिल जी भी कि जो नियमित बैटिंग ऑर्डर आपका वही दिखाई दे आपके ओपन में। ठीक है, ये कैप्टन की सोच होगी या टीम मैनेजमेंट की कि ईशान या फिर शुभमन किसको ट्राई करते हैं, लेकिन कम से कम एटलीस्ट ये चीज हम सब उम्मीद करेंगे कि जो आपका वर्ल्ड कप का स्क्वाड है, जो आपकी प्लेइंग 11 है, वो जो बेस्ट प्लेयर्स हैं वही आप प्लीज पिक कीजिए अगले मैच में। आपको लगता है ऐसा होगा?
नहीं होगा।
अच्छा।
<laughs> सीधा सटीक जवाब नहीं होगा।
तो अब कंफ्यूजन होगी ना आपको। अब ये बताइए, आप सूर्य कुमार यादव के साथ जाएंगे या फिर संजू सैमसन के साथ जाएंगे, क्योंकि सबसे बड़ा सवाल है।
दोनों में से किसी को भी खिला लो, क्योंकि जगह किसी की भी पक्की नजर नहीं आती है।
हाँ।
संजू को, सूर्या को आप लगातार मौका दे भी रहे हैं। खैर संजू ने पिछले साल अच्छा किया था, तो मैं चाहूंगा कि संजू सैमसन को लेकर आए। और दिलीप कुमार महतो जी का यहाँ पे एक कमेंट किया है उन्होंने,
उनका सवाल है कि टीम इंडिया नहीं जीत सकता वर्ल्ड कप। देखिए ऐसा तो नहीं है यार कि इंडिया नहीं जीत सकता, क्योंकि इंडिया फेवरेट होगा। फेवरेट इसलिए होगा क्योंकि इंडिया की मेजबानी में ये वर्ल्ड कप खेला जाएगा और आपको टर्नर्स का पता भी है। लेकिन कई सारे ऐसे सवाल भी आ रहे हैं। आदित्य जी कह रहे हैं राहुल द्रविड़ को, देखिए राहुल द्रविड़ यार, देखिए टेस्ट जो अब तक जो अगर आप देखोगे कोचिंग, तो मुझे भी सच बताऊं ना दिल से अखिल जी, मुझे बड़ी उम्मीद थी राहुल द्रविड़ से कि राहुल द्रविड़ आएंगे, सब कुछ चेंज हो जाएगा, सब कुछ बदल जाएगा।
राहुल द्रविड़ को हटाओ,
राहुल द्रविड़ और रोहित की जो दोनों की जो केमिस्ट्री है वो अच्छी रहेगी और कॉम्बिनेशन अच्छा रहेगा।
जो एक कॉम्बो था
लेकिन आप देखिए T20 world cup हारे, वो हमें अनएक्सपेक्टेड था क्योंकि आपकी टीम बहुत अच्छी थी उस समय। आप एशिया कप हारे यार, एशिया कप जब हारे क्या वहां से आपने सीख नहीं ली?
एशिया कप में तो नॉकआउट में ही नहीं पहुंचे, और विदेशों में 7 में से 4 टेस्ट मैच राहुल द्रविड़ की कोचिंग में भारत हार चुका है।
हम्म हम्म
तो राहुल द्रविड़ की जो अल्टीमेट अभी तक कोचिंग रही है, अगर ओवरऑल उसका एक सीधे सीधे शब्दों में बात की जाए तो कुछ खास प्रभावित राहुल द्रविड़ ने नहीं किया।
हम्म हम्म
आपने घर में बायलैटरल सीरीज जीती है, अच्छी बात है, लेकिन आपके पास बड़े खिताब के नाम पर कुछ भी नहीं है।
हम्म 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 बिल्कुल कुछ भी नहीं। और WTC final में भी आपकी हार हुई है, यानी कि हार ज्यादा है राहुल द्रविड़ की जो अभी हेड कोच बने हैं। लेकिन सवाल वही है बार बार कि 2 साल हो गए, लेकिन 2 साल में देखिए आपने कुछ अब तक वैसा हुआ नहीं है कि यार आपने कुछ नया किया हो।
अभी नहीं बने मनु, 2 साल हो गए। <laughs>
नया इन the sense ठीक है बायलैटरल सीरीज जीतते रहिए, लेकिन आखिर क्यों नहीं टीम इंडिया जब मल्टी नेशन टूर्नामेंट आते हैं, जब वर्ल्ड कप के मैचेस आते हैं, तो आप फाइनल सेमीफाइनल में क्यों नहीं जीत पाते हैं? ये सवालिया बने हुए हैं। और सवालों के पीछे का कारण ये है कि आप जिस तरीके से आप किसी प्लेयर्स को कहीं भी उतार के खिला देते हो, चाहे संजू सैमसन हो, ईशान किशन हो, तो देखिए आपको एक अच्छी प्लेइंग 11 आपको सेट करनी पड़ेगी वर्ल्ड कप से पहले पहले। ये सबसे बड़ा चैलेंज भी होगा टीम के लिए। तो कुछ और आप कुछ कहना चाहते हो टीम इंडिया के बारे में? क्योंकि देखिए हार हुई है तो हम तो बड़े अपसेट है यार, क्योंकि देखिए दुख तो होता है यार, दुख होता है।
हार है, निराश है, बिल्कुल है। आपको क्या लगता है, क्या टीम इंडिया कमबैक कर पाएगी?
हम्म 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 हम्म
क्या रोहित शर्मा, विराट कोहली खेलेंगे? और वर्ल्ड कप के लिए क्या एक बढ़िया प्लेइंग 11 हो सकती है? क्या 15 का स्क्वाड हो सकता है?
हम्म
कमेंट कर अपनी राय बताएं। और अगर आपने अभी तक न्यूज़ नेशन डिजिटल को सब्सक्राइब नहीं किया है, NN Sports को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।
हम्म बिल्कुल ना भूलें। तो फिलहाल हाइलाइट्स में जो जो चीजें हमने आपको बताई, तो शायद आप भी इस चीज से एग्री करते हैं तो प्लीज हमें यस या नो या प्लीज आप कमेंट्स कीजिए, आपके नाम के साथ बताएंगे। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, बाकी अब आपके साथ ठीक 9 बजे हम मॉर्निंग अपडेट लेकर आपके साथ जरूर जुड़ेंगे। फिलहाल धन्यवाद हमसे जुड़ने के लिए।